जय श्री कृष्णा, राधे राधे, कैसे हो गाइस? उम्मीद करती है आप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और काम निपटाने के बाद अब आज मैं डालूँगी नींबू का अचार, क्योंकि नींबू बारिश हो रही है तो बहुत सारे एकदम से पक चुके हैं, बहुत सारे एकदम से पक गए हैं तो उन्हें तोड़ा है और काफ़ी टप मतलब नीचे गिर जाते हैं तो उन्हें बिन के रखा है, क्योंकि बारिश हो रही है एकदम से फूल गए और पक भी गए हैं तो उन्हें तोड़ के उसका अचार डालेंगे। तो बहुत सारा पड़ेंगे कि बहुत सारे नींबू हैं तो डालते हैं अचार, किस तरीके से डालते हैं देखिएगा और कैसा लगता है वीडियो और ये नींबू की रेसिपी शेयर करना और कमेंट में बताना, ठीक है। तो चलते हैं मसाले तैयार करते हैं और नींबू धुल के डाल देते हैं धूप में।
तो नींबू का अचार के लिए मसाले ले लिए, इधर देख सकते हो सारे मसाले हैं इसमें, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, सारा मसाला है साबुत। और इधर जीरा है और इधर हमने ये नमक कूट लिया है, काला नमक है ब्लैक वाला, इसे कूट लिया है खल्लड़ से। अब इसे पीसेंगे मिक्सी जार में, तो ये सारे मसाले लगेंगे और ये नमक रहा। तो यही मसाले लगते हैं नींबू के अचार में। और इसमें ना तेल की ज़रूरत है और ना मिर्ची की, बस यही मसाले लगेंगे और बहुत ही टेस्टी मसाला वो नींबू का अचार तैयार होता है। तो इधर पहले ये गरम मसाला पीस लेते हैं, साबुत वाले सारे इसे पीस लेते हैं और जीरा, ये दोनों साथ में पीसेंगे। तो मसाले हमने पीस दिए थे और इधर हम नींबू तोड़ने के लिए आ गए थे। नींबू तोड़ के बारी मेरे पेड़ पे तो इतने सारे पेड़ पे नींबू हैं और काफ़ी लोग तो लेके जा रहे हैं, तोड़ तोड़ के ले जाते हैं, तब भी हमने इतने सारे तोड़े हैं और उसी का अचार डालेंगे तो धूप में डाल देंगे। पड़े हैं धूप में, थोड़े से हम तोड़ के तोड़ रहे हैं और बच्चे तोड़ गए थे तो इधर हमने धूप में डाल भी दिए हैं, देख सकते हो। ये देखो धूप में पड़े हैं नींबू हमारे, इसे धूप लगा लगा देंगे क्योंकि वैसे भी धूप ज़्यादा नहीं निकलती है। तो इसे धुल के हमने सारे धूप में डाल दिए हैं, एक डेढ़ घंटे की धूप लग जाएगी तो इसका पानी मॉइस्चर वगैरह सारा सूख जाएगा, क्योंकि नमी बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। और इधर देख सकते हो हमने सारे मसाले तैयार कर लिए थे, इन्हें मिला लेते हैं। देख सकते इधर वाइट वाला नमक, हल्दी, जीरा, काला नमक और गरम मसाला वगैरह, ये सारे कुछ सारे मसाले हमने लिए हैं। ये देखो मिक्स हैं, दोनों मसाले हैं ये, तो इन्हें मिला लेते हैं। इन्हें पीस दिया था हमने, अब इसे सारे मसाले को अच्छे से मिला लेंगे।
तो इस तरह से सारे मसाले मिला के रख लेंगे और मेरे मसाले ज़्यादा हैं क्योंकि मुझे बाद में रखेंगे तो उठा के रख देंगे, ज़्यादा लगेगा तो मसाला ऐसे उठा के रख देंगे, कभी भी डाल सकते हैं। और आप लोग सोच रहे हो कि इतना इतना अचार डालती हैं, क्या करती होंगी? इतना अचार हम घर पे नहीं खाते हैं और हमारे जो रिश्तेदार वगैरह हैं उन्हें सभी को हम दे देते हैं। तो इधर हमने सारे मसाले तैयार कर लिए हैं, अच्छे से मिला लिए हैं और सभी को दे देते हैं क्योंकि वैसे तो ख़रीद के तो कोई नहीं देगा और हम अपने मेरे पेड़ खड़ा है उसमें नींबू लगते हैं तो डाल के सभी को दे देते हैं। तो इधर देख सकते हो इस तरह से बीच से कट लगाएँगे, एक नींबू में चार पीस हो जाएँगे क्योंकि ऐसे भर के रखते हैं ना, और जब खाना हो तो चार पीस हो जाते हैं तो एक एक तोड़ के खा लीजिए, लेना है ले लीजिए। तो इस तरह से हम चार पीस करते हैं एक नींबू में और इसे क्या करना है ऐसी तरह से सारे नींबू। और ये हमने आज तोड़े हैं वो हरे हैं और पहले के, क्योंकि बारिश हो रही बहुत जल्दी ख़राब भी होने लगते तो इन्हें पहले से तो सोचा इन्हें पहले रख देती हूँ और नहीं तो हो जाएँगे ख़राब क्योंकि बारिश हो रही बहुत जल्दी ख़राब भी होने लगते हैं। तो इन्हें काटते जाएँगे, इसी तरह से भरना है। बड़ा डिब्बा लिया है हमने, उसी में भरेंगे क्योंकि थोड़ा बहुत है नहीं, ज़्यादा है तो बड़ा ही डिब्बा लेना पड़ेगा। और जब बन जाएगा तो सभी को छोटे छोटे डिब्बों में दे देंगे। और मेरा अचार भी पता सब रिश्तेदारी में फेमस है कि <laughs> नींबू का अचार उनके यहाँ से आता है। तो इसी तरह से मैं रखती हूँ, आप लोग कैसे रखते हैं कमेंट में एक बार ज़रूर बताना। तो इस तरह से मसाले को अच्छे से भरना है ताकि कहीं बिल्कुल भी रहे ना, अच्छे से भर दोगे तो नींबू हमारा साल क्या दो साल तीन साल तक ख़राब होने वाला नहीं, कभी भी नहीं ख़राब होगा। तो क्या करना है, बहुत ही अच्छे से बस यही ध्यान रखें, अच्छे से कहीं भी छूटे ना, अच्छे से मसाला भर जाए।
नीचे नीचे पहले दोनों
और काफ़ी टाइम लगा था भरते भरते क्योंकि बहुत सारे नींबू थे, कम से कम पंद्रह पंद्रह सोलह के जी होंगे, ज़्यादा होंगे कम नहीं होंगे। तो इसी तरह से देख सकते हो हम दिखा रहे हैं, इसी तरह से भरना है। तो देख सकते हो इतने सारे हमने नींबू भर लिए हैं। एक हमारा बड़ा बर्तन है कटोरा, वो भर गया है, अभी काफ़ी हैं भरने के लिए। देख सकते हो इतने सारे, और ये डिब्बे में डालते जाएंगे। तो इसी तरह से ये भी हमारा दूसरा है और मम्मी काट रही हैं, हम भर रहे हैं, दोनों लोग सास बहू मिलके कर रहे हैं। मम्मी काट कट कर रही हैं और हम इसे मसाले से भर रहे हैं। बस कुछ भी नहीं है, बस यही ध्यान रखना है, खाली अच्छे से भरना है। तो ये देख सकते हो बर्तन में भर दिया था, डिब्बे में डाल दिए थे नींबू। तो इधर हम और भी भर लेते हैं, इसी तरह से भरते जा रहे हैं और डिब्बे में डालते जा रहे हैं। अभी दिखाएंगे आपको, लास्ट में दिखाएंगे डिब्बा हमारा कितना भर गया, कितना बड़ा डिब्बा है।
और अच्छे से हाथ से थोड़ा सा उसे घुमा दो तो कहीं भी जो बाकी रह जाता है उसे भर जाता है अच्छे से। तो इस तरह से आपको मसाले से अच्छे से कोटिंग करनी है, अच्छे से भरना है और ऐसे करेंगे तो कभी भी आपका अचार नहीं ख़राब होगा। तो देख सकते हो गाइस, इतना हमारा डिब्बा भर गया है, थोड़ा बचा है। और भरते भरते इसमें पानी भी छूट जा रहा है, इतना पानी निकलता है क्योंकि नमक है, पानी छोड़ने लगता है नमक से। देखो कितना पानी छूट गया है। और ये काफ़ी खाली हो जाएगा, डिब्बा हमारा ये भरा है और काफ़ी खाली हो जाएगा।